ओम आदित्याय विद्महे प्रभाकराय धीमहि तन्नः सूर्यः प्रचोदयात्। सूर्यदेव 17 अगस्त 2021 के रात्रि अंतराल से चंद्रमा प्रधान राशि कर्क राशि से अपने संक्रांति क्रम को छोड़कर सिंह राशि स्थान, जो कि सूर्यदेव का स्वराशि स्थान है, वहां प्रवेश कर रहे हैं। ये संक्रांति क्रम 17 सितंबर 2021 तक निरंतर चलायमान रहेगा और जब भी सूर्यदेव जैसे प्रथम प्रकाशमान ग्रह और दृश्यमान ग्रह, जो कि आत्मा के कारकाधिपति ग्रह भी है, व्यक्तिगत जीवन में नैतिकता के बल को देने वाले ग्रह भी है, और वहीं पर अनुशासित जीवन के साथ में किस तरह से सफलता को हासिल किया जा सकता है, इस प्रतिबिंब को प्रदान करने वाले ग्रह भी हैं। जब ऐसे प्रमुख ग्रह सूर्यदेव स्वराशि स्थान में प्रवेश कर रहे हों तो फलाफल के दृष्टिकोण से ये स्थितियां बहुत अच्छे आधार को दर्शाने वाली हो जाती है। यहाँ प्रमुख बात यह भी है कि सूर्यदेव जो ग्रहों में राजा हैं, 5 सितंबर 2021 तक मंगल के साथ, जो कि ग्रहों में सेनापति हैं, उनके साथ चलायमान रहेंगे। तो ये युति संगत आधार तकरीबन 18 से 19 दिनों के लिए किस तरह के प्रभावों को सामने रखेगा। और वहीं जो ये 17 अगस्त से लेकर 26 अगस्त 2021 तक का समय अंतराल है, जब सूर्य और बुध का बुधादित्य योग भी रहेगा, तो किस तरह के फलाफल निकल कर सामने आते हैं। और इससे भी अधिक महत्वपूर्ण बात यह हो जाती है कि देव गुरु बृहस्पति जो कुंभ राशि में अतिचारी होकर चल रहे हैं, सूर्य और देव गुरु का दृष्टि संबंध भी यहाँ पर रहेगा। एक आत्मा का कारकाधिपति ग्रह है और दूसरा व्यक्तिगत जीवन के अंदर ज्ञान के अभ्युदय को देने वाला ग्रह है। जब ये गणनाएं और ये एस्पेक्ट साथ में चल रहे हों तो फलाफल के दृष्टिकोण से हमें यहाँ पर अपने भीतर के आत्मविश्वास की स्थितियों को जागृत करने का मौका मिलता है। जो कार्य लंबे समय से रुके हुए थे, अटके हुए थे, वहाँ पूर्णता किस तरह से पुनः सामने आ सकती है, ये भी हम बहुत गहराई से पहचान पाते हैं। यहाँ पर आपसे निवेदन करूंगा कि जो ये 17 अगस्त से लेकर 5 सितंबर तक का समय अंतराल है, इसको अलग दृष्टिकोण से देखने की आवश्यकता रहेगी। आप उसी तरह से इन सारी ही गणनाओं को अपने राशि क्रम में नोट कीजिएगा। तो वहीं जो 5 सितंबर से लेकर 17 सितंबर तक का समय अंतराल रहेगा, व्यवस्थित स्तर के ऊपर ये स्थितियां अलग आधार को दर्शाने वाली हो जाती है। और इस बात को भी स्मृतियों में रखने की आवश्यकता रहेगी कि अस्थि जनित विकारों से आप परेशान रहे हैं, नेत्र जनित विकारों से आप परेशान रहे हैं, मेडिकल फील्ड के साथ में आप स्वयं जुड़े रहे हैं, किंतु फिर भी स्वास्थ्य संबंधी स्थितियां परेशान करने वाली रही है।
और इससे भी महत्वपूर्ण आधार ये कि आप किसी ऐसे कार्य के साथ में जुड़े हुए हैं जहां आपके कर्म का प्रभाव काफी अधिक लोगों के साथ में जुड़ा होता है। आप जो कार्य कर रहे हैं उसके रिफ्लेक्शन असंख्य लोगों के ऊपर आते हैं। तो यहाँ पर जो निर्णय की प्रवृत्तियां हैं वो किस तरह से चलने वाली हो, ये महत्वपूर्ण तथ्यात्मक दृष्टिकोण हो जाता है। नौकरी पेशा जीवन में आप परिवर्तन की ओर जाना चाहते हैं, समय कौन सी संभावनाओं को दे रहा है। व्यापारिक जीवन के अंदर ऋण बने हुए थे, उसको आप कम करने के लिए किसी भी जमीन के बेचान आदि की ओर जाना चाहते हैं, वो निर्णय यहाँ सही रहेगा इस महीने या फिर इस संक्रांति क्रम में रुकने की आवश्यकता है, ये भी हम ज्ञात करने का प्रयास करेंगे। किंतु महत्वपूर्ण बात नैसर्गिक स्तर के ऊपर बारह ही राशि के जातकों को ये भी जाननी चाहिए कि आप किसी भी हैबिट को खुद के साथ में जोड़ना चाहते हैं या आप किसी भी ऐसी आदत से परेशान रहे हैं जिसने अभी तक जीवन की सरलता को छीना है, उसको कैसे दूर किया जा सकता है। यहां पर सूर्य जो कि नैतिकता के बल को देने वाले होते हैं, अक्षुण्ण आधार जीवन में प्रदान करने वाले ग्रह हैं, उनकी जब प्रवृत्तियां यहां पर इस तरह से चलायमान रहेंगी तो हम अपनी संकल्प शक्ति को और अधिक तीव्रगामी करके आगे बढ़ने वाले हो सकते हैं। तो हम इस गणना की शुरुआत करते हैं मंगल प्रधान मेष राशि के साथ में, पंचम भाव के साथ जब सूर्यदेव का और मंगल का संबंध यहां पर जुड़ा रहेगा तो जो नौकरी पेशा जीवन में अभी तक आपने एक्सपीरियंस गेन किया है, अब उस एक्सपीरियंस के बूते चलते हुए आप यदि किसी भी चेंज की ओर बढ़ना चाहते हैं, ये समय अंतराल आपके लिए अटमोस्ट सपोर्टिव बेस क्रिएट कर रहा है। नॉलेज को एक्वायर कर लिया, एक्सपीरियंसेस के अंदर जिन ईयर्स की रिक्वायरमेंट थी उनको अपने साथ में जोड़ लिया, अब फाइनेंशियल पोजीशन के अंदर जो हासिल करना चाहते थे उसके लिए भी अपनी कदम ताल को बढ़ा दिया। अब बारंबार भीतर की क्षमताएं ये कह रही है कि परिवर्तन की ओर जाइए, उसको स्वीकार कीजिए, कंफर्ट जोन का घेरा तोड़िए। ये समय आपके लिए वहीं पर व्यवस्थित स्थितियों को दर्शाने वाला होगा। लंबे समय तक आपने किसी भी कार्य में मेहनत मशक्कत की है, पंचम भावस्थ सूर्यदेव की स्थितियां सर्वांगीण लाभ के भाव के साथ में, जहां देव गुरु बृहस्पति चलायमान है और वो भी वक्रगत आधार के साथ में, जब उनसे दृष्टि संबंध जुड़ा रहेगा तो इस बात को भीतर तक हमें आत्मसात करके रखना चाहिए कि सर्वांगीण लाभ की स्थितियां अब बढ़ रही है। व्यक्ति कई बार थक जाता है, निराशाओं के साथ में होता है, उसके सामने कार्य प्रयोजन पूर्ण होने वाले होते हैं, किंतु कुछ रुकावटें उसको परेशान कर देती है। मन के भीतर के अवरोध बारंबार उसके सामने संशय को लेकर आते हैं, उससे मुक्त होकर अब ये जर्नी आगे चलने वाली होगी। किंतु बड़ी संतान की ओर से थोड़ी सी चिंताएं इस समय अंतराल में निकल कर आ सकती है। 17 अगस्त से लेकर 26 अगस्त 2021 के समय अंतराल के अंदर यहां यदि आप शेयर मार्केट संबंधी किसी भी प्रमुख निर्णय की ओर बढ़ना चाहते हैं तब भी ये समय अंतराल व्यवहारिक दृष्टिकोण से काफी हद तक बेहतर रहेगा। इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रिकल, सोलर संबंधी कामकाज में किसी भी प्रमुख निवेश की ओर बढ़ना है तब भी हितगामी आधार बने रहेंगे। तो वहीं पर यात्रा संबंधी कामकाज जो बारंबार अटक रहे थे, किसी व्यक्ति विशेष से मुलाकात अटक रही थी जहां से कुछ फंड मिल सकता है, ये समय अंतराल वहां पर भी व्यवस्थित वृद्धि आपको देने वाला रहेगा। तो वहीं यदि हम वृषभ राशि की ओर बढ़ते हैं तो आप देखिएगा कि चतुर्थ भावस्थ ये स्थितियां जो है हृदय जनित रोगों से आपको अत्यधिक तौर के ऊपर यहां सावधान रहने की आवश्यकता है। तो वहीं एंग्जाइटी ड्रिवन इश्यूज आपको थोड़ा सा परेशान करने वाले हो सकते हैं, उससे भी आप संभलिएगा। नेटिव प्लेस के साथ में आपके लिए किसी भी तरीके की बेनिफिट की अप्रोच यहां अटकी हुई थी। सूर्य और मंगल का आधार जब भूमि भाव यानी चतुर्थ भाव के साथ में रहेगा तो यहां आपके लिए बेटरमेंट निकल कर आ सकता है। आप देखिएगा कि एक पूंजी नेटिव के साथ में यानी कोई जमीन संबंधी आधार के साथ में जुड़ी हुई है या कोई फैसला होना है, वहां से आपके लिए पूंजी आनी है, तो भूमि भाव के साथ में ये दोनों ही कार्मिक कंट्रोल प्लेनेट जब दशम भाव के साथ में अपने दृष्टि संबंध को रखने वाले होंगे। प्रमुख बात ये कि इच्छा शक्ति उत्तरोत्तर बलि केंद्र के साथ में देव गुरु बृहस्पति का जो प्रभाव रहेगा और ये सम्यक दृष्टि निक्षेपण जो बन रहा है आपके लिए व्यापार में मेजर लेवल का रोटेशन लेकर आ सकता है फाइनेंशियल लेवल के ऊपर। और उसमें भी इस बात को स्मृतियों में रखने की आवश्यकता कि चतुर्थ भावस्थ ये आधार जब आपके लिए सपोर्टिव बेस को क्रिएट कर रहा हो तो फिर रुकने और थकने की आवश्यकताएं दूर दूर तक भी नहीं है। इस बात को अपने मन मस्तिष्क में आप काबिज करके चलने का प्रयास करें कि आप यदि यहां किसी भी सीजनल बिजनेस संबंधी कामकाज के साथ में हस्तक्षेप रखने की ओर जा रहे हैं तब भी यहां आपके लिए फाइनेंशियल बेनिफिट की मेजर अप्रोच निकल कर आ सकती है। आप यदि एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं और उस प्रिपरेशन में डिस्ट्रैक्शन बने हुए थे, किंतु यहां जो ये समय 17 अगस्त के अंतराल से 5 सितंबर तक चलेगा, आपको एकाग्रता का एक महत्वपूर्ण आधार दे सकता है। नौकरी पेशा जीवन में लंबे समय से सक्रियता बनी हुई थी, किंतु आप व्यापारिक दृष्टिकोण को अपनाना चाहते हैं, तब भी यहां सार्थकता आपके साथ में रहेगी। विशेष स्तर के ऊपर स्वास्थ्य का ख्याल रखें और छोटी-छोटी बातों को लेकर एंग्जाइटी नहीं निकल कर आए, इस बात को स्मृतियों में रखिएगा। वहीं मिथुन राशि, प्रथमतया आप ये देखिए कि तृतीय भाव के साथ में जब भी सूर्य देव की स्थितियां जुड़ती हुए और जब मंगल जैसे ग्रह साथ में हो तो इस बात को स्मृतियों में रखना चाहिए कि आप लंबे समय से नौकरी पेशा जीवन में एक्टिव नहीं थे, यहां पुनः आप एक्टिव होना चाह रहे हैं। समय संभावित स्तर के ऊपर आपके लिए बेहतरी लेकर आ रहा है, कॉम्प्रोमाइज की अप्रोच नहीं रहेगी। मेडिकल फील्ड के साथ में जुड़ाव है और अब आप चाहते हैं कि यहां हायर एजुकेशन के बेस को लेकर चला जाए, तब भी सपोर्टिव लेवल आपके लिए बना रहेगा। और वहीं देव गुरु बृहस्पति मंगल और सूर्यदेव का जो ये आपस में दृष्टि संबंध बना हुआ है, यानी सूर्य और मंगल साथ में, देवगुरु बृहस्पति का दृष्टि निक्षेपण साथ में, इसी वजह से यहां यदि आप टेक्निकल फील्ड में बड़े चेंज की ओर जाना चाहते हैं तब भी यहाँ स्थायित्व के दृष्टिकोण आपके लिए बने रहने वाले होंगे। छोटी छोटी यात्राएं यहाँ लाभ के सिरों को लेकर आ रही है। आलस्य की प्रवृत्तियों से डैया के इस अंतराल में मुक्त होकर आप अपने समय को देखिएगा। और वहीं यदि आप इस संक्रांति क्रम के 30 से 31 दिनों के अंतराल के अंदर स्वयं को अनुशासन के अतिरेक के साथ में लेकर चलते हैं, संभावित स्तर के ऊपर लंबे समय से जो सफलता की स्थितियों को आप अपने जीवन के भीतर आत्मसात करना चाहते थे, जहां आपने वर्षों की मेहनत की है और अभी तक परिणाम सामने नहीं आ पाए थे, ये जो अंतराल सूर्य और मंगल की युति के साथ में पराक्रम भाव में बनेगा, आपके लिए आवश्यक स्तर के ऊपर उन सारे ही साधनों, संसाधनों और समय के द्योतक के रूप में जो कि सकारात्मकता का आधार लिए हुए होता है, कार्य को यहां संपन्न करने वाला हो सकता है। नौकरी पेशा जीवन में सक्रियता हो, व्यापार की कोई नई शुरुआत हो, व्यापारिक जीवन के अंदर एक्सपांशन की तरफ जाना हो, एक्सपांशन की ओर जा चुके हैं तो साथ में लोगों को जोड़ना हो, लोगों को जोड़ना है तो ब्रेक इवन पॉइंट की तरफ कैसे बढ़ेंगे, ब्रेक इवन पॉइंट हासिल कर चुके हैं तो अब यहां से हम बेनिफिट की अप्रोच की ओर कैसे बढ़ सकते हैं, ये सारे ही स्ट्रक्चर्ड बेस आप अपने साथ में इस दिवस अंतराल में लेकर चलिएगा। और जब 17 अगस्त से लेकर 26 अगस्त 2021 तक सूर्य और बुध का बुधादित्य योग भी बना रहेगा, तो इस बात को स्मृतियों में रखना चाहिए कि व्यक्ति मानवीय प्रबंधन और स्व प्रबंधन के सिरमौर के आधार के रूप में चलने वाला होता है और ये ताकत आपके भीतर बहुत गहराई से मौजूद रहने वाली है। तो वहीं कर्क राशि के जातकों के लिए सबसे पहले करबद्ध निवेदन करना चाहूंगा कि आप पारिवारिक जीवन के साथ छोटे-छोटे अवरोधों से पूर्णतया बचकर चलने का प्रयास कीजिएगा। और यहाँ इस बात को भी अपने साथ में आप नोट करके चलिएगा कि कोई भी पैतृक संपत्ति विवाद चल रहा है, आप यहाँ एग्रेसिव नहीं होंगे। नौकरी पेशा जीवन के साथ में चल रहे हैं, कोई भी व्यक्ति आपको फैसिनेशन के साथ में निर्णय लेने की ओर लेकर जाता है, आपके पास में पूंजी है जो आपने सुरक्षित की है, संरक्षित की है, और अब कोई भी ऐसे रिस्क का बेस आपके सामने आता है तो दुविधाएं निकल कर आ सकती है, उससे संभलने की आवश्यकताएं रहेंगी। यहां रिसर्च संबंधी कामकाज के अंदर वृद्धि के महत्वपूर्ण आधार सामने निकल कर आ रहे हैं। तो वहीं आपसे हम निवेदन करना चाहेंगे कि आप यदि मेडिकल फील्ड के साथ में जुड़े हुए व्यक्ति विशेष हैं तब भी ये समय आपके लिए बेहतर आवेदन सामने रख रहा है। कोई भी अवसर आपके सामने आता है तो ये भाग्य की प्रमुख खटखटाहट है जिसको अपने साथ में आप अपनाकर चलिएगा। जोखिम यहां जोखिम नहीं है, अनुभव की वो व्यवस्थाएं हैं जो आपको एक नए पायदान की ओर लेकर जा रही है। इस प्रमुख बात को अपने साथ में आत्मसात करके चलें तो वहीं अस्थि जनित विकारों से सावधान जरूर रहें।
वहीं सिंह राशि, प्रमुख बात यह है कि सूर्य प्रधान राशि के जातकों के लिए सूर्य का यहां पर संक्रांति क्रम जो 17 अगस्त 2021 से 17 सितंबर 2021 तक सिंह राशि स्थान में ही चलायमान रहेगा। नैतिकता का प्रखर आधार, जहां विद्रोह की आवश्यकता वहां भीतर से विद्रोह निकल कर आता हुआ, जहां अपनी बातचीत के अंदर सौम्यता की आवश्यकता, किंतु वहां पर भी स्पष्ट स्वरूप में आप साथ में चलते हुए नौकरी पेशा जीवन के अंदर हम बारंबार बहुत कुछ सहन कर चुके, किंतु अब उस आधार के साथ में हम हैं कि जवाब देने की आवश्यकताएं हैं। यहां आप अपने उस बल के साथ में चलिएगा जिसको हम आत्मिक बल कहते हैं, और वो ही आत्मिक बल आपके लिए नए रास्तों को यहां पर प्रेरित करने वाला होगा। व्यक्ति कई बार स्वयं को संकुचित उस स्तर के ऊपर कर जाता है कि उसको लगता है कि इस नौकरी से बड़ा अब कुछ बचा ही नहीं है। जब आप उस घेरे को तोड़कर आगे देखते हैं तो आपको मालूम चलता है कि जीवन अनंत संभावनाओं के साथ प्रत्येक क्षण चलता है। और सूर्यदेव जो कि प्रथम प्रकाशमान ग्रह हैं, जब वो यहां सिंह राशि स्थान के साथ में हो, सप्तम भाव के साथ में इनका दृष्टि निक्षेपण हो, ग्रहों में सेनापति मंगल जो कि भूमिसुत हैं वो भी राशि भाव के साथ में निरंतर गतिमान हो, तो आप इस बात को अपने लिए नोट करके चलें कि जो भी कामकाजी जीवन के अंदर आपके लिए अभी तक के समय अंतराल में अवरोध थे वो आप हटाने की ताकत रखने वाले होंगे। नौकरी पेशा जीवन के अंदर जिस प्रमोशन की हैसियत और जो ताकत आप लंबे समय से रख रहे थे, जो किसी न किसी व्यक्ति विशेष के अवरोध की वजह से साइडलाइन होती चली जा रही थी, वहां पर भी आपको अपने कर्म की खटखटाहट और वहां पर भी एक स्पष्ट हस्ताक्षर की स्थितियां आपको सम्मुख जरूर रखनी चाहिए। और वहीं सिंह राशि के जातकों से निवेदन करना चाहूंगा कि जो गृहस्थ का सहयोग आपको मिल रहा है वो भी आपके लिए एक बहुत बड़ी ताकत है, और उस ताकत को अपनाकर आप निरंतर गतिमान रहने का प्रयास कीजिएगा। यहां अस्थि जनित विकार हो, नेत्र जनित विकार हो, वो सताते हुए स्पष्ट स्तर के ऊपर संभावित तौर पर नजर नहीं आते हैं। इसी वजह से आप अपने कर्म के आधार को लेकर लगातार गतिमान रहिएगा। व्यापारिक जीवन में जब नाम की चमक और दमक मिल रही हो तो व्यक्ति धनागमन की स्थितियों को एक तरह से इनडायरेक्ट अप्रोच करके, यानी उसको थोड़ा सा साइडलाइन करके अपने कामकाज के कौशल को और बढ़ाने वाला रहे तो वह नाम ख्याति के एक अलग आधार को प्राप्त करने वाला होता है और वो ही संभावनाओं का समूह आपके सामने नजर आ रहा है। तो वहीं यदि हम चर्चा करते हैं बुध प्रधान कन्या राशि के जातकों के लिए, तो जो द्वादश भावस्थ सूर्यदेव की स्थितियां यहां पर इस संक्रांति क्रम के साथ में चलने वाली रहेगी। प्रथमतया निवेदन करूंगा कि जो यहां अनिद्रा जनित रोग होते हैं, वो परेशान करने वाले हो सकते हैं। इसी वजह से जो शारीरिक और मानसिक थकान होती है उसकी एक सिमेट्री को आप एस्टेब्लिश करके रखिएगा। बहुत अधिक मानसिक थकान भी अनिद्रा का कारण बनती है, तो कई बार शारीरिक थकान के साथ हैं और मानसिक थकान नहीं हुई तब भी वो परेशानी निकल कर आती है, उससे संभलने की आवश्यकताएं हैं। तो वहीं विदेश संबंधी कामकाज में आपके नाम की ख्याति लगातार फैलने वाली रहेगी। यहां आपसे हम निवेदन करना चाहते हैं कि जो नौकरी पेशा जीवन में जिस स्थिति के साथ में आप चल रहे हैं वहीं पर चलते चले जाइएगा। बहुत मेजर चेंजेस से यहां पर बचना चाहिए। शत्रु यहां हावी नहीं हो पाएंगे और यही वो समय है जब आप आलस्य रूपी, संशय रूपी भीतर के शत्रुओं के ऊपर भी विजय प्राप्त करने की संकल्प शक्ति को लेकर चल सकते हैं। किसी भी एडिक्शन के आप शिकार रहे हैं और वो जीवन में अब एक बहुत बड़ी परेशानी का सबब बन चुका है। आप अपने संकल्प के साथ में बारंबार चले हैं, किंतु वो संकल्प यदि बिखरा है, उसने जीवन को निखारा नहीं है, तो यहां कन्या राशि के जातकों के लिए सूर्यदेव की स्वराशि स्थान के साथ में चलते हुए द्वादश भाव की स्थितियां जो मंगल के साथ में होंगी, ज्ञान के अधिपति देवगुरु बृहस्पति जब सातवीं दृष्टि से यहां द्वादश भाव को सूर्यदेव के साथ में दृष्टि निक्षेपण रखने वाले होंगे, आपका संकल्प प्रखर आधार के साथ में आपको अक्षुण्ण गति के साथ में साथ देने वाला होता है। यहां जो प्रवृत्तियां आपने स्पष्ट कर ली वहां से आप पीछे मुड़ने वाले नहीं होंगे। इस बात को स्पष्ट तौर पर अपने साथ में लेकर चलिएगा। तो वहीं आपसे ये भी हम निवेदन करना चाहते हैं कि मेडिकल फील्ड के साथ में आपका जुड़ाव है, कोई भी अवसर सामने आता है उसको बहुत अच्छे से टटोलिएगा, फिर ही आगे बढ़ने की स्थितियों को अपने साथ में आप जोड़ने वाले रहें। वहीं यदि हम तुला राशि की चर्चा करते हैं तो एकादश भावस्थ स्थितियां जो यहां सूर्य देव की बनी रहने वाली होगी, शेयर मार्केट संबंधी कामकाज के साथ में आपका हस्तक्षेप रहा है, डैया के अंतराल में बारंबार विघ्न आपने अपने रास्ते में देखे हैं, तो ये ही वो समय अंतराल है जहां से सूर्यदेव की स्थितियां आपको पुनः एक नई गति देने वाली हो सकती है। आपके सामने किसी भी मित्र के द्वारा कोई ऑफर आता है और उस ऑफर के साथ में चलते हुए आपको ये लगने लगता है कि यहां से जुड़कर हम अपने जीवन को परिवर्तित कर सकते हैं, तो आप उस स्थिति को अपने साथ में आत्मसात जरूर कीजिएगा। संतान पक्ष के साथ छोटी छोटी बातों में मन मुटाव निकलकर नहीं आने पाए, इस बात को भी आप अपने मन और मस्तिष्क में काबिज करके चलें। नौकरी पेशा जीवन के अंदर पुनः सक्रियता के आधार आप चाहते हैं, व्यापार की ओर गए, व्यापार में सफलता के वो आधार नहीं मिले, अब पुनः नौकरी की ओर बढ़ना चाहते हैं, किंतु एक संशय खड़ा हुआ है कि लोग क्या कहेंगे। लोगों ने आपके जीवन को तय नहीं किया है, आपने अपने कर्म के बूते अपने जीवन की गतिविधियों को यहां पर तय किया है। तो यहां पुनः अपने घर परिवार को किसी भी स्तर के ऊपर सपोर्ट देने के लिए आपको ऐसा निर्णय लेना होता है, तो उसमें हिचकिचाने की आवश्यकताएं बिल्कुल भी नहीं है। आपका पराक्रम आपके साथ पुनः जागृत अवस्थाओं के साथ में मौजूद रहने वाला है। डिसिप्लिन की अप्रोच काफी हद तक सफलता के द्वार को आपके सम्मुख रखने वाली रहेगी। और वहीं पर तुला राशि के जातकों को चाहिए कि एकादश भावस्थ सूर्यदेव की स्थितियां, मंगल की स्थितियां और 17 अगस्त से लेकर जो यहां 26 अगस्त तक बुध का आधार रहेगा, आपके लिए फाइनेंशियल बेस पर भी काफी हद तक बेहतरी को सामने लेकर आने वाला हो सकता है। एजुकेशन की लाइफ में जो डिस्ट्रैक्शंस रिलेशन की वजह से बने हुए थे, वहां एक बार ना कहने की ताकत सामने नहीं आ पा रही थी और फैसिनेशन लगातार आपको ड्राइविंग फोर्स की तरह लेकर जा रही थी, यहां वो ना कहने की ताकत आपके साथ में बनी रहने वाली रहेगी। तो वहीं वृश्चिक राशि की यदि हम चर्चा करते हैं तो दशम भाव जो कि उत्तरोत्तर बलि केंद्र है, वहां पर सूर्य और मंगल का युति संगत आधार बनेगा। पिता के साथ आप किसी भी कामकाज में हस्तक्षेप रखने वाले व्यक्ति हैं या फिर कुछ महीनों पहले ही आपने किसी कामकाज की शुरुआत की है, अभी तक सफलता की आपको एक छोटी सी गुंजाइश भी यहां पर नजर नहीं आई है। ये समय विशेष आपके लिए दशम भाव के साथ में इस ग्रही व्यवस्था के रूप में बड़ा सपोर्ट लेकर आ रहा है। विशेष बात यह भी है कि मंगल और बृहस्पति का जो दृष्टि संबंध यहां पर बना हुआ है, सूर्यदेव की भी जो दृष्टि यहां चतुर्थ भाव के साथ में जुड़ी हुई है, भूमि संबंधित कामकाज में कोई भी अवरोध लंबे समय से आपके लिए व्यवधान जनित स्थितियों को दे रहा था, वहां पर भी सहयोग के आधार अब आपके लिए बने रहेंगे। नौकरी पेशा जीवन में मान और सम्मान की स्थितियां बढ़ने की उम्मीद के साथ में कोई भी ऐसी शंका आपको सता रही थी कि ले ऑफ हो सकता है, पिंक स्लिप जैसी अप्रोच कोई सामने आ सकती है, कुछ ऐसी गतिविधियां और हो सकती है कि जो एब्रप्ट ट्रांसफर की ओर लेकर चली जाए, जिससे कि करियर में एक बहुत बड़ा होल्ड आ जाए, ऐसी चिंताओं से मुक्त होने का आधार अब आपके सम्मुख बन रहा है। तो वहीं इस बात को आप स्मृतियों में रखिएगा कि जो 5 सितंबर 2021 से लेकर 17 सितंबर 2021 तक का समय अंतराल है, किसी भी डिसाइसिव इंटरव्यू कॉल की ओर आप जाते हैं और वहां पर आपकी परफॉर्मेंस शानदार है, वहां पर सारी स्थितियां बेहतर है, एक जगह आप सिक्योर चल रहे हैं किंतु फिर भी कॉम्प्रोमाइज करने के साथ में किसी भी ऑफर को एक्सेप्ट करने की ओर जाते हैं तो वो आपके लिए डिसीजन नेगेटिव रहेगा। यहां आप किसी भी तरीके का कॉम्प्रोमाइज नहीं करें, जो पॉसिबिलिटीज है उसको पूरे तरीके से एक्सप्लोर कीजिए और खुद को व्यवस्थित आधार पर वृद्धि देने की ओर जरूर आप लेकर जाइए। इच्छा शक्ति का भाव स्वभाव में दूर दूर तक भी नहीं है, तकनीक संबंधी कार्यक्षेत्र के अंदर और ज्यादा बेटरमेंट निकल कर आ रहा है। तो वहीं धनु राशि के जातकों के लिए यह समय संभावित स्तर के ऊपर आध्यात्मिक चिंतन और दर्शन का गहरा प्रभाव लेकर आएगा। वर्षों के अनुभव के साथ में आपने जो भी सीखा है, अब किसी को ट्रेन करने का अवसर मिलता है। वो लोग जो आपके सामने हैं, जो आपसे उम्मीद लगाते हैं कि आपसे कुछ सीखेंगे, वो बहुत बेहतर आधार के ऊपर उस कामकाज की और जीवन की फिलोसॉफी को आपसे लेने वाले होंगे। कई बार संतान पक्ष के साथ में एक दूरी बनती है, किंतु यहाँ जो दार्शनिक विचारधारा और यहाँ जो कर्म के सिद्धांत आपके साथ में हैं, वो दूसरी पीढ़ी तक हस्तांतरित होने की आवश्यकता है। भले ही आपको लगता है कि संतान परिवार के लोग नहीं सुनेंगे, तब भी आप अपनी जिम्मेदारी के साथ में अपनी बात को रखने वाले जरूर रहें। ये ही इस समय का मूल सिद्धांत मात्र है जो कि सूर्यदेव के नवम भाव के प्रभाव के साथ में सामने निकल कर आता है। नौकरी पेशा जीवन के अंदर परिवर्तन की संभावित स्थितियां सामने रहेंगी, जिनकी स्वीकारोक्ति को आप अपने साथ में बनाकर चलिएगा। पराक्रम में वृद्धि है। भाइयों और मित्रों के साथ में जो तनाव चल रहे थे वो यहां हल्के फुल्के क्लैशेस के बाद में सुधार की ओर जाने वाले हो सकते हैं। हायर एजुकेशन संबंधी बेस के साथ में जो भी डिसीजन आप लेंगे उसमें भी आपके लिए पॉजिटिव अप्रोच बनी रहने वाली होगी। तो वहीं पर एजुकेशन के साथ में आप यदि किसी कामकाज को बढ़ाना चाहते हैं, कोई भी स्टार्टअप का ऑफर आपके सामने आया है, बृहस्पति प्रधान राशि के जातकों के लिए ये समय विशेष काफी हद तक बेटरमेंट के अप्रोच को देता हुआ नजर आता है। कहीं पर भी रुकने और थकने की गुंजाइश आपको नहीं है। अस्थि जनित विकारों से और मस्क्यूलर पेन से सावधान रहने का प्रयास आप जरूर करें। वहीं मकर राशि, प्रथमतया आपसे निवेदन करना चाहेंगे कि कामकाजी जीवन के अंदर किसी भी तरीके के बड़े निर्णय को यहाँ पर आप लेने से बचिएगा। हालांकि अष्टम भावस्थ सूर्यदेव जब अष्टमेश हो तो उनको अष्टम भाव का दोष नहीं लगता, ये एक बात है, किंतु यहाँ जब द्वितीय भाव के साथ में सूर्यदेव का जुड़ाव हो तो कई बार पारिवारिक जीवन और कामकाजी जीवन के अंदर क्लैशेस निकल कर आते हैं, उनसे सावधान रहने की पूरी पूरी आवश्यकताएं हैं। भाग्य का उस स्तर पर सहयोग नहीं है जैसा आप चाह रहे हैं और लंबे समय से जिसकी आपको दरकार भी है, वहां आपको थोड़ा सा संभल कर चलना होगा। भाइयों और मित्रों से जो अपेक्षित सहयोग की आपको उम्मीद थी वो भी अपने कामकाज में इतने उलझे हुए हैं कि आपको मदद नहीं कर पा रहे हैं, तो इसी वजह से एक्सपेक्टेशंस का बोझ अपने साथ में लेकर चलने से या किसी व्यक्ति के ऊपर रखने से आपको पूर्णतया बचना चाहिए। एजुकेशन की लाइफ में डिस्ट्रैक्शन सामने होंगे जिनसे आप पार पाने के लिए खुद ही पूरी प्रिपरेशन करके रखने वाले हों। किसी भी इंटरव्यू की तरफ आप जाते हैं या किसी भी ओहदे वाले व्यक्ति से कामकाज की एक तरह से उम्मीदों से आप मिलने की ओर जाने वाले होते हैं, तब भी आपसे निवेदन करना चाहेंगे कि यहाँ पर आप अपनी प्रिपरेशन को पूर्णतया बल देकर आगे बढ़ने का प्रयास कीजिएगा। ये एक स्थिति स्पष्ट तौर पर यहाँ नजर आती है।
गृहस्थ जीवन के साथ में तनाव के क्षण कहीं पर भी स्थितियों को ज़्यादा बिगाड़ने वाले नहीं हो। प्रोफेशनल लाइफ में थोड़े से डिस्टर्बेंसेज आए, आपने फ्रस्ट्रेशन को पर्सनल लाइफ के ऊपर निकाला और दोनों ही स्थितियां पूर्णतया हाथ से फिसलती चली गई। ऐसी प्रवृत्तियों से यहाँ आपको सावधान रहना चाहिए, ये एक प्रमुख निवेदन है। तो वहीं कुंभ राशि, आप देखिएगा कि व्यापारिक जीवन के अंदर जो सप्तमेश होकर सूर्यदेव सप्तम भाव में रहेंगे और यहां पर एक तरह से कुंभ राशि स्थान को देखने वाले भी होंगे, तो इसी वजह से आत्मविश्वास में वृद्धि होने के साथ कोई इंटरव्यू कॉल लंबे समय से रुका हुआ था, जहां से स्पष्टता के संकेत सामने नहीं आ पा रहे थे, आपके लिए पॉजिटिव अप्रोच बनी रहेगी। गृहस्थ के साथ में वाद विवाद की स्थितियों को बहुत ज्यादा बढ़ाने से बचिएगा। भले ही व्यापार हो, गृहस्थ हो या नौकरी पेशा जीवन हो, मैं ही सही हूं कि प्रवृत्ति बड़ी दिक्कतें देने वाली हो सकती है। एक बार अपनी पोजीशंस को री एनालाइज करते हुए बढ़ने की पूरी पूरी रिक्वायरमेंट रहेगी। इच्छा शक्ति का अभाव स्वभाव में बिल्कुल भी नहीं, तो वहीं पर यह मूल मंत्र अपने साथ में पूर्णतया स्थापित करके रखना चाहिए कि छोटी छोटी बातों के साथ में जो क्लैशेस ऑफिस कल्चर में निकल कर आते हैं वो बड़ा स्वरूप नहीं लेने वाले हों। सोलर इलेक्ट्रॉनिक संबंधी कामकाज या अनुशासन संबंधी कोई भी कार्य क्षेत्र जहां आपका गहराई से हस्तक्षेप रहा है, वहां पर भी बेटरमेंट की अप्रोच यहां निकल कर आने वाली होगी। व्यापारिक जीवन के अंदर आपने किसी की मदद की थी, आज वो मदद आपके लिए ही सरदर्द बन चुकी है। उस व्यक्ति से आप इस महीने बारंबार चर्चाएं करते रहिएगा और जो स्वयं का रुपया पैसा है उसको पुनः कैसे प्राप्त किया जा सकता है उसके आधार भी आपको यहाँ पर रचते हुए आगे बढ़ना चाहिए। क्षमताओं के साथ जुड़े हुए कामकाज में व्यवस्थित वृद्धि के पूर्ण आधार यहाँ आपके सम्मुख रहने वाले हैं। तो वहीं मीन राशि प्रमुखतया आप इस बात को यहाँ अपनी नोटिसेबल अप्रोच में लेकर चलें कि जो अस्थि जनित विकार होते हैं उसमें भी नेत्र जनित समस्याएं जो सामने आती हैं कई बार एक सिरे के साथ में निकलकर आप अपने कामकाज में मशगूल रहें वो एक अलग बात है, किंतु यहाँ पर हेल्थ को प्राइम कंसर्न के साथ में लेकर चलने का प्रयास जरूर कीजिएगा। ऋण देने और लेने से इस महीने के अंतराल में आपको बहुत ज़्यादा सावधान रहना चाहिए। वहीं पर जो व्यावसायिक दृष्टिकोण है उसके साथ में एक व्यवहारिक दृष्टिकोण की स्थिति को भी अपनाकर आप जरूर चलने वाले हों। भाग्य का वैसा सहयोग नहीं है जैसा आप चाहते हैं, इसी वजह से कर्म की स्थितियों को ज्यादा उल्लेखित करके चलने की आवश्यकताएं रहेंगी। हृदय जनित रोगों से अत्यधिक सावधान रहने की आपको यहां पर आवश्यकताएं हैं।
तो वहीं पर आप इस बात को भी अपने लिए नोटिसेबल अप्रोच में ज़रूर लेकर चलने वाले हों कि जो जो लोग अभी तक आपके लिए विद्रोह में थे उनकी ओर से थोड़ा सा विद्रोह बढ़ सकता है। आप यहाँ पर एग्रेसिव नहीं हो, ये आप ध्यान रखिएगा। नौकरी पेशा जीवन के अंदर संशय सिर्फ आपको डिस्टर्ब करने के लिए आएंगे, इससे ज़्यादा नकारात्मकता नहीं है। इसी मूल मंत्र को अपने साथ में बनाकर अपने कर्म क्षेत्र के अंदर लगातार आप अपनी संकल्प शक्ति के साथ में चलते रहिएगा। और वहीं पर विदेश संबंधी कार्यों में संभावनाएं बनेंगी, किंतु उनके मूर्त रूप सामने आने में थोड़ा सा समय लग सकता है। तो ये था सूर्यदेव का सिंह राशि में होने वाले प्रवेश का पूरा ही वर्णन और हाल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ निरंतर आपके सम्मुख बने रहेंगे, हाजिर होते रहेंगे। नमस्कार और कोटिशः धन्यवाद।